Hello dear students, welcome to the YouTube channel Deft Education once again. तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से आपका स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो आज के वीडियो में मेन मकसद ये है, मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ दैट वेदर jkbopee जो है वो seat matrix के अंदर कोई चेंज लाएगी या नहीं लाएगी, यानी कि कितनी चांसेस है seat matrix के अंदर चेंज होने की, वो हम देखेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं आपको बता दूं दैट jkbopee की तरफ से कोई भी नोटिस वगैरह नहीं आया that they are going to change the seat matrix, और ना ही कोई रीजन आया that why they are delaying the selection list को क्यों डिले किया जा रहा है, उसके पीछे भी कोई भी मेन रीजन अभी तक नहीं आया। लेकिन आप सब जानते हैं दैट जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर जो इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो दाखिले हुए थे उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी का इस्तेमाल किया गया था और seat matrix उसी रिजर्वेशन पॉलिसी के बेसिस पर आया। वेदर वो पीजी की कोर्सेज हो या आपकी जो पैरामेडिकल कोर्सेज है उनकी मैं बात करूं तो एक ही रिजर्वेशन पॉलिसी इस्तेमाल होती है। और ये रूल है दैट आप अगर किसी कोर्स के अंदर एक रिजर्वेशन पॉलिसी का इस्तेमाल करते थ्रू आउट द ईयर आपको उसी रिजर्वेशन पॉलिसी का इस्तेमाल करना है हर एक जगह पर। और अगर कोई भी चेंज आता है रिजर्वेशन पॉलिसी के अंदर तो वो एक साल पहले ही जो है, जैसे अगर मैं आपको बता दूं दैट ये जो चेंज था 2020 के अंदर न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी आ गई थी, लेकिन 2020 में इंप्लीमेंट नहीं हुई, वो 2021 में हुई। अब अगर कोई चेंज आएगी तो वो अगले साल से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट इस साल कोई भी चांसेस नहीं है। तो मैं आपको क्लियर बता दूं दैट jkbopee की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं आया कि हम seat matrix को चेंज कर रहे हैं, और ऐसा कुछ नहीं होगा। पहले भी स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया तो वो प्रोटेस्ट जो है मैं आपको बता दूं दैट चेंज वगैरह नहीं होने वाला। जो seat matrix आपका ऑपरेट हुआ था पहले, जो seat matrix पहले था वही रहेगा। तो आप टेंशन ना लें, खुश रहें। और अगर आपने अच्छी परफॉर्मेंस शो की है तो आपकी सिलेक्शन ज़रूर होगी और हम दुआ करेंगे दैट आपकी सिलेक्शन हो। तो ये था वीडियो आज का कि मैं आपको यही बताना चाहता था दैट कोई भी चेंज seat matrix के अंदर नहीं होगा। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। जैसे ही सिलेक्शन लिस्ट आती है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। Thanks for watching this video. अगर आप चैनल पर नए थे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.